मंत्री के समच्छ डीलर संग का हंगामा इपास मसीन से वेटिंग मशीन को जोडने के आदेश को निरस्त करने की माँ एक दिवस्य दोरे पर चत्रा पहुंचे प्रभारी मंत्री सा सूबे के पेरजल एवं सुच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर के कारिक्रम के दोराण डीलर संग ने जम कर हंगामा किया पडि सदन भवन पडिसर में चत्रा जन वित्रन प्रणाली संग की प्रतिने धियों ने नारेबाजी करते वे मंत्री को ग्यापन भी सौपा यापन के माध्यम से संग ने जिले में लागू ई पॉश मसीन से वेटिंग मशीन को जोड़ कर अनाज वित्रन करने की लगुन निर्देश को ततकाल प्रभाव से निरस्ट करने की मांग की है साथी बगैर अधिकारी के निर्देश नियम को डीलरों पर थोपने वाले आपूर्ति विभाग के कंप्यूटर ऑपरेटर को ततकाल प्रभाव से विभाग से हताने की मांग जोर पकरने लगी है डीलरों का रोप है कि आपूर्ति विभाग गौरा अनाज वित्रन को लेकर जन वित्रन प्रणाली दुकानदारों को उपलब्द कराया गया इपॉश मशीन यदा कदा ही दुकानों में काम करता है क्योंकि जिले के जदातर इलाकों में टूजी सेवा ही काम करती है ऐसे में एपॉश मसीन से वेटिंग मशीन को जोड़ कर आनाज वित्रन करना मुश्किल ही नामूम्किन है क्योंकि जादर पर डीलर दुकान में इतर पहाड और अन्य इलाकों में जाकर इपॉश मशीन काप्यों करते हैं ताकी काडधारियों को समय पर ना सिर्फ आसानी से अनाज मिल सके बलकि अनाज का सा समय वित्रन भी समभव जिसकी जानकारी विभाग एधिकारियों को भी है विभाग ने भी जाटो प्रांत सरकार को दीलरों की समस्य से अवगत कराया है बावजूद इसके इस मसले पर अब तक कोई विचार नहीं किया गया ऐसे में परिशानियों को देखते वे जिलिभर के दीलर अनाज वितरन से इंकार करते वे हरताल पर चले गए हैं इतना ही नहीं जन वितरन प्रणाली संग ने मंत्री से बगार कैबिनेट में पास जन वितरन प्रणाली मिसे अनुकमपनियम को हटाने का भी विरोध करते वे उसे भी लागू करने की मांग किया जिस पर मंत्री ने विभाग ये मंत्री से बात करने का आश्वासन दिया है ऐसाफ लिए वहां से संचालित किया जाता है डिल्रो कभी समस्य वहां से निदान किया जाता है वहाँ एक कम्प्यूटर ऑपरेटर कर रूप में नूंक्थ मनमानी तरीके सा संचालित अपने हिसाब से पूरा डियसो को करता है और तब से पूरा बीना आदेश के कोई भी चीज को लागू कर देना आज जो इपोस मसीन अर्वेट मसीन का जो समस्या डीलरों के बीच हो जो हुआ है इसमें बहुत बड़ा योगदान उस कंप्यूटर बीचे इसका मांन करता है कि कंप्यूटर ऑपरेटर को इस विवाग से हटा करके के दूसरे जगल ले जाया जाए और एक निस्पक्ष कंप्यूटर ऑपरेटर को जग गरीब के हीतों में और यसे दिलर के हीतों में जो काम करें उसको यहां पर नहीं हमारे मान्यें यहाँ ई-पॉस मसीन को वेट मसीन से जोड़ दिया गया है और मात्र 887 टिल्डरों में 357 लोग को जोड़ा गया है साइच चेक किया जा रहा था और वो तमाम जो जोड़ा गया है वो यहाँ काम नहीं कर रहा है चुकर टू जी आपका सेवा यहाँ बहाल है हमको लगता है कि 4G सेवा जब तक के नहीं सरकार बहाल करती है वेट मसीन को ई-पॉस मसीन से जोड़ना उचित नहीं है इस कारण 14 जिला में बितरन ठप है हम तमाम लोगों ने अपने उपायुत महुदय और डियसू महेदे से हम लोगों ने बात किया मांग पत्र सोपा तू उन्होंने तुरत ही तमाम छेतरों का भर्मन किये और हमारा वेट मसीन और ई-पॉस मसीन को जोड़ करके देखे तो काम नहीं कर रहा था ऐसे हालत में 14 डियसू का पत्रांग 832 दिनांग 20 आठ दुहजार बाइस के दुवारा अपर सचीव जारखन सरकार को लेटर भेज कर उन्होंने मांग किया कि जब तक के फोर्जी शेवा और आपका टावर सरवर का प्रोब्लम है तब तक के यही पॉस मसीन को वेट मसीन से ना जोड़ा जाए पुरवता जिस तरह पुर में बितरन हो रहा था उसी तरह का बितरन करने का अनुमती दी जाए लेकिन अब ही तक जारखन सरकार के सची को कान में कहा जाए कि जूए भी नहीं रहेंगा है और हम तमाम दीलर परिशान है अगर चत्रा में कोई जनता भूग से मरती है तो उसकी जिम्यवारी हमारी नहीं है हम तमाम लोग मांग करते हैं कि यहां किसी तरह का भूग से नहीं मरें सरकार का भी किरकिरी होगा परसास रहे हैं कि तुरत पूर के तरह बित्रन सेवा दी जाए हम लोग कल से बित्रन करेंगे अगर ऐसा नहीं होता तो निश्चित रुप से पूरा 887 दिलर हरताल में जाएंगे हम लोग बित्रन बंद करेंगे जब तक फोर जी या पूरवता बित्रन का हम लोग को आप्सन नहीं दिया जाता है